भाई साहब कभी आपने इंग्लिश का शब्द फॉर EXAMPLE बोला है? कितना मजेदार है ना, फॉर EXAMPLE ये, फॉर EXAMPLE वो, फॉर EXAMPLE भैया ये हो गया, अरे हम वहां गए थे जो है घूमने वाली जगह और वहां आपने बहुत सारे फल खाए, फॉर EXAMPLE ये वाला फल वो वाला फल। अरे भैया ये फॉर EXAMPLE हर कोई बोलता है, मतलब जिसको भी थोड़ी बहुत भी इंग्लिश आती है ना उसने लाइफ में फॉर EXAMPLE तो बोला ही बोला होगा। बचपन से लेकर आज तक हम इसे बोलते आ रहे हैं, स्कूल लाइफ कॉलेज लाइफ सारी बीत गई, आज देखो बुजुर्ग हो गया मैं, और आज भी मैं इसे फॉर EXAMPLE को छोड़ा नहीं है मैंने, आपने भी नहीं छोड़ा होगा। कभी आपने सोचा है कि इस फॉर EXAMPLE की जगह आप इंग्लिश में और क्या क्या बोल सकते हैं? अरे नहीं सोचा होगा, कौन इस पचड़े में पड़े, यही सीख लिया काफी है, यही सोचते होगे। अरे भैया इंग्लिश एडवांस बना के छोड़ूंगा तुम्हारी। आज मैं आपको एक दो नहीं बल्कि ढेर सारे ऐसे इंग्लिश के शब्द सिखाऊंगा जिसे आप फॉर EXAMPLE की जगह प्रयोग कर सकते हैं। बहुत मजा आएगा, नॉलेजेबल क्लास है। अब ये फॉर EXAMPLE की जगह इस्तेमाल होने वाले कमाल कमाल के इंग्लिश के शब्द उनकी Hindi मीनिंग के साथ और EXAMPLE के साथ सीखने के लिए इस वीडियो के अंत तक जरूर देखिएगा। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि रोज आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। गाइस वीडियो को शुरू करने से पहले एक छोटी सी जानकारी, और वो ये कि मैं अपने Spotify podcast learn English with Sartaz पर हर एमडब्ल्यूएफ यानी कि मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे को एक्सक्लूसिव सीरीज अपलोड करता हूं, जिससे सुनकर आप अंग्रेजी सीख सकते हैं। और मेरा ये पॉडकास्ट बिल्कुल फ्री है। पॉडकास्ट समझते हैं ना आप, एक ऑडियो प्लेटफॉर्म जहां पर आप मुझे सुनकर अंग्रेजी सीख सकते हैं। सो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाइए क्लिक कीजिए, Spotify एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, वहां पर सर्च कीजिए मेरा podcast learn English with Sartaz और उसे फॉलो कर लीजिए। और हां, वहां पर एक बेल आइकन भी होगा, उसे भी दबा दीजिए।
तो चलिए गाइस शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। आज के दिन मैं आपको सिखाता हूं इंग्लिश के ऐसे ऐसे शब्द जिन्हें आप फॉर EXAMPLE की जगह प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले इस फॉर EXAMPLE का मतलब समझ लो। फॉर EXAMPLE का मतलब होता है EXAMPLE के तौर पर या जैसे,
जैसे कि ये ये सबसे ज्यादा कॉमन मतलब है। अरे हम फल खाते हैं जैसे कि अंगूर, बनाना, ये वो, तो इंग्लिश में से फॉर EXAMPLE बोल देते हैं।
अब बताता हूं कि आप फॉर EXAMPLE छोड़िए और इसकी जगह क्या क्या बोल सकते
हैं। एक एक करके आंखें, निगाहें, कान, किडनी विडनी सब मेरे पे लगाए रखिए।
पहला वाला है लाइक। लाइक इसे आप फॉर EXAMPLE की जगह प्रयोग कर सकते हो, बहुत कमाल का है। अब जैसे मुझे बोलना है
तुम्हें फल खाने चाहिए जैसे सेब, केला, पपीता और जो है आ, वो क्या है वो, अबे कौन सा फल है वो, हाँ चीकू, तो ये खाने चाहिए।
तुम्हें फल खाने चाहिए जैसे सेब, केला, पपीता, चीकू। तो यहाँ पे जैसे के लिए आप पहले फॉर EXAMPLE बोलते थे you should eat
fruits for example.
नहीं भैया, अब आप उसकी जगह लाइक बोल सकते हैं,
you should eat fruits like apple, banana and papaya, जो भी है।
तो इस तरह से लाइक का प्रयोग आप फॉर EXAMPLE की जगह फॉर EXAMPLE को कहीं जरा साइड हो जाना भैया
कर सकते हैं। अब और लाइक को घर में बुला लो।
आओ अब नेक्स्ट वाला देखें। और भैया नेक्स्ट वाला है as an example. As an for example की जगह आप इसका छोटा भैया एज एन
example, EXAMPLE उसको भी प्रयोग कर सकते हैं।
अगर आपको फॉर EXAMPLE से ज्यादा प्यार है, आप उसे छोड़ना नहीं चाहते, तो एज एन EXAMPLE आपके लिए
बढ़िया वर्ड है क्योंकि उसी का हमशक्ल मिलता जुलता है।
एज एन EXAMPLE का मतलब भी यही होता है जैसे। अब जैसे मुझे कहना आपको ना आउटडोर गेम खेलने चाहिए,
फॉर EXAMPLE क्रिकेट है, फुटबॉल है,
तो ये सब हो गया। तो वहां पे आप फॉर EXAMPLE की जगह एज एन EXAMPLE बोलिए, you should play outdoor games as an example cricket क्रिकेट के आगे और भी लगा लो,
हो गया। आप फुटबॉल, फटी बॉल, वटी बॉल जो भी है वो तुम्हारी हेडेक है।
मैंने तो बता दिया
as an example cricket, for example cricket, एज एन EXAMPLE याद रहेगा।
तो फॉर EXAMPLE की जगह आओ अब नेक्स्ट वाला देखिए। और भैया नेक्स्ट वाला है These इसमें इसका मतलब होता है इसमें ये सारी या फिर जैसा कि,
these include. include चीजें आती हैं, यही मतलब इसका भी होता है, कि या इसमें ये सारी चीजें आती हैं।
जैसा These इसको भी आप फॉर EXAMPLE की जगह यूज कर सकते हैं और बहुत काम का ही है।
include,
जैसे मान लीजिए मुझे कहना है कि भाई तुम्हें ना इंडोर गेम खेलने चाहिए,
for example chess, carrom, ludo, sudo, पूडो,
तो यहां पे मैंने फॉर EXAMPLE बोला। अब आप इसकी जगह these जैसे मुझे कहना है
include बोल सकते हैं। english में you should play indoor games, these include ludo, chess and carrom,
हो गया। तो यहां पे हमने फॉर EXAMPLE को रिप्लेस कर दिया
these include के साथ। तो अब याद रखिएगा
आप फॉर EXAMPLE को हटा के
इसका प्रयोग भी कर सकते हैं।
आओ अब अगला वाला देखें। और भैया नेक्स्ट वाला है Likewise.
Likewise है, ये भी बहुत बढ़िया है,
इसका प्रयोग भी आप फॉर EXAMPLE की जगह कर सकते हैं। Likewise का भाई यही मतलब होता है जैसा
कि या इस तरह की चीजें, जैसी चीजें।
तो Likewise मुझे ना
जैसे मुझे कहना, साइंटिफिक यानी वैज्ञानिक फिल्में बहुत पसंद है, जैसे फॉर EXAMPLE क्रिश, कोई मिल गया, या हॉलीवुड मूवीज होती है जो
मुझे साइंटिफिक मूवीज पसंद है, फॉर EXAMPLE फिल्मों के नाम। भैया फॉर EXAMPLE हटाओ, आप इसकी जगह आप Likewise I like scientific movies, likewise
कर सकते हैं। कोई मिल गया, Krrish, Krrish 2 and robot etcetera etcetera, ये हो गया।
तो इस तरह से
आपने फॉर EXAMPLE को Likewise लगा दिया, है ना मजेदार।
हटा के तो आपसे फॉर EXAMPLE की जगह आप Likewise का भी प्रयोग आओ अब अगला वाला देखें।
कर सकते हैं।
और भैया नेक्स्ट वाला है Namely. Namely इसका मतलब होता है के नाम
के, यानी जैसे, इस तरह के जो है
Namely, ये बड़ा प्यारा सा शब्द है, इसका इस्तेमाल भी आप फॉर EXAMPLE की जगह जैसे मुझे कहना अरे मैंने बहुत
कर सकते हैं। ऐतिहासिक शहर देखे भाई साहब, बड़े इतिहास वाले शहर देखे मैंने, फॉर EXAMPLE जयपुर, आगरा, उदयपुर, ये सब ऐतिहासिक शहर है, मैंने सब देखे हैं।
तो यहां पे आप फॉर EXAMPLE लेकिन आप फॉर EXAMPLE को साइड कर सकते हैं और इसकी जगह
बोल रहे थे, Namely का प्रयोग कर सकते हैं।
जैसे I have seen many historical cities
namely Jaipur, Udaipur and Agra, ये हो गया। अंग्रेज लग रहा हूं ना मैं, अंग्रेज की तरह बोलता हूँ ऐसा, बिल्कुल फ्लुएंट english.
तो यहां पे आप Namely का प्रयोग तो जब भी आपको बोलना हो फॉर EXAMPLE
कर सकते हैं। आप Namely बोलिए, अरे बढ़िया तरीका है
या जो अभी तक सिखाएं वो बोलिए,
नहीं तो अभी जो सिखाने वाला आगे वो बोलिए।
आओ अगला वाला देखिए। और भैया नेक्स्ट वाला है स्पेशली। स्पेशली अब ये वाला भी बहुत काम का है, ये ई लगा हुआ स्पेशली जो है। अब स्पेशली का मतलब होता है वैसे तो खास तौर पर, वो वो स्पेशली होता है, ये ई वाला है तो इसमें और फोकस करके कहा गया है, तो इसीलिए इसको भी फॉर EXAMPLE की जगह प्रयोग किया जा सकता है। आप जब भी फॉर EXAMPLE बोलना चाहें आप उसकी जगह स्पेशली बोल सकते हैं। जैसे मुझे कहना मुझे फास्ट फूड बहुत पसंद है, फॉर EXAMPLE पिज्जा, बर्गर, गोलगप्पे, टिक्की। मैडम मंगा दो स्क्रिप्ट, बाद भाड़ में गई, वीडियो बाद में बनाऊंगा बेटा, बाद में आना। अच्छा रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, बाद में खा लेंगे, मंगा के रखो गोलगप्पे। तो स्पेशली जैसे मुझे कहना है I like fast food, अब फॉर EXAMPLE की जगह स्पेशली पिज्जा, बर्गर, गोलगप्पे, बस ठीक है। तो इस तरह से स्पेशली फॉर EXAMPLE की जगह फिट कर दो। आओ अगला वाला देखिए। और भैया नेक्स्ट वाला है सच एज। सच एज, और इसका भी मतलब होता है जैसा कि, वही फॉर EXAMPLE वाला सीन है इसका। इसको भी आप फॉर EXAMPLE की जगह बोल सकते हैं सच एज। सच सच बताओ मजा आ रहा है ना? लाइक कर दो वीडियो को, नीचे लाइक का बटन होगा नीला कर दो उसको, और सब्सक्राइब कर दो, और अगर पेज पे देख रहे हो फेसबुक पे तो फॉलो कर लो। चलो आगे बढ़ते हैं, ये कर दो काम, मैं बोलता रहता हूँ उतने। तो सच एज जैसे, अरे वो बहुत विदेशी भाषाएं जानता है भाई साहब, for example Spanish, German, French, अरे भाई बड़ी लैंग्वेजेस आती हैं उसको,
वह बहुत सारी विदेशी भाषाएं जानता है। फॉर EXAMPLE भाषाओं के नाम। अब इसकी जगह आप सच एज बोलिए, he knows many foreign languages such as French, Japanese, Spanish वगैरह वगैरह। ये हो गया। तो इस तरह से आप सच एज को भी यूज कर सकते हैं फॉर EXAMPLE की जगह। अब फॉर EXAMPLE तो सोच रहा होगा कि आज तो बेइज्जती होकर रह रही है यहाँ पे इस वीडियो में। अरे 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 रुक जाओ रुक जाओ। अब नेक्स्ट वाला देखिए। और भैया नेक्स्ट वाला अब छोटा सा और हो गया, अभी बेचारा सच एज था, अब रह गया एज। आप चाहें तो फॉर EXAMPLE की जगह एज को भी प्रयोग में ला सकते हैं। ये छोटा सा है, कॉम्पैक्ट है और याद रखने में भी आसान होता है। अब इसको इमरजेंसी में काम में लिया जा सकता है। इसका मतलब भी होता है जैसा कि, मतलब इसे भी फॉर EXAMPLE की जगह टिका सकते हैं। जैसे अरे मैं बहुत सारी डिशेस बना सकता हूं, जैसे फॉर EXAMPLE पूरी सब्जी, खीर, पकोड़े, मैगी, सारे सब कुछ बना लेता हूं मैं। झूठ बोल रहा हूं। तो यहां पे आप फॉर EXAMPLE की जगह एज का प्रयोग कर सकते हैं। चलिए बनाते हैं। I can make या I can cook many dishes, पूरी सब्जी, खीर, पिज्जा, पास्ता, <laughs> जोमेटो का ऑर्डर मंगाओ भाई। तो इस तरह से आप इसे भी प्रयोग में ला सकते हैं। तो फॉर EXAMPLE को साइड एज छोटा सा देखो स्पेस भी कम खर्च हो रहा है, फिट कीजिए। आओ अगला वाला देखें। और भैया नेक्स्ट वाला है if you look at. If you look at, यहाँ पे इसका मतलब फॉर EXAMPLE जैसा ही बनता है। If you look at, अगर आप समझे तो, अगर आपने देखा हो तो, या जैसा कि इफ यू लुक एट, ये बड़ा है और बड़े बड़े शब्दों को जब आप प्रयोग में लाते हैं तो english जरा ज्यादा अट्रैक्टिव लगती है। तो आप इफ यू लुक एट को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि आपको बोलना है, आपको किसी बड़े को बुलाना चाहिए, For example brother, sister, mother, father, भाई किसी ऐसे को लाओ, ऐसा आधार कार्ड नहीं बनेगा आपका,
आपको किसी बड़े को बुलाना चाहिए। तो वहां उसके बाद फॉर EXAMPLE की जगह if you look at कर सकते हैं। जैसे
you should call anyone elder if you look at brother, sister और your father. लीजिए,
तो if you look at, ये भी फॉर EXAMPLE की जगह एकदम सटीक बैठ रहा है। और जरूरी नहीं है जो सेंटेंस मैंने बनाया बस उसमें ही आप सेंटेंस सोचिए जिसमें फॉर EXAMPLE आ रहा हो, और जितने भी मैंने बनाया उससे अटैच कर करके देखिए, आओ अब नेक्स्ट वाला देखें।
मजा आएगा।
और भैया नेक्स्ट वाला है छोटा कॉम्पैक्ट सा, ये तो सबसे बढ़िया लगता है, इसे तो आपने न्यूज़पेपर बुक वगैरह में लिखा हुआ देखा ही होगा, और वो है ईजी। इसे लिखा भी ईजी जाता है और ये बोल भी
ईजी सही सकते हैं। अरे भैया ऐसा लग रहा है कपड़े धोने वाला ईजी है ये।
इसके फुल फॉर्म एक्चुअली में EXAMPLE ही होती है, तो इसे भी आप फॉर EXAMPLE की जगह प्रयोग कर सकते हैं।
फॉर EXAMPLE जैसी,
जैसे मुझे कहना है अरे कुछ सब्जेक्ट तो बहुत ज्यादा टफ होते हैं, some subjects are very tough,
for example physics, chemistry, biology,
तो ये फॉर EXAMPLE हटाइए, आप इसकी जगह जैसे आपको कहना है some subjects are very tough,
ईजी लगाइए। e.g physics, chemistry and bio,
तो यहां पे आपने फॉर EXAMPLE को हटा के
ईजी फिट कर दिया। आय हाय घड़ी सरफ सर्फ एक्सल सारी लगा दो यहाँ पे।
तो इस तरह से आप
इसको भी प्रयोग कर सकते हैं फॉर EXAMPLE की जगह। सफाई कर दो जी, हो गई सफाई बड़ी आसानी से।
रुक जा रुक जा, होमवर्क टाइम है भाई। तो आज के इस क्लास में मैंने आपको फॉर EXAMPLE की जगह इस्तेमाल होने वाले ढेर सारे शब्द सिखाए। ये मत सोचिएगा कि फॉर EXAMPLE गलत है, उसकी जगह ये सब बोलना है। फॉर EXAMPLE आप बचपन से बोल रहे थे, अभी तक बोल रहे हैं,
सही है, अंग्रेज भी बोलते हैं,
लेकिन एडवांस english
बोलने वाले नहीं बोलते हैं। अगर आप कोई स्टोरी लिख रहे हैं, कोई कहानी लिख रहे हैं, कोई आ, जो है लेटर वगैरह लिख रहे हैं, कोई ईमेल टाइप कर रहे हैं, तो अच्छे अच्छे शब्दों का प्रयोग कीजिए। तो इसीलिए वहां पर आप फॉर EXAMPLE पुराने वाले को अवॉइड करके उनमें से मेरा वाला ट्राई कीजिए, आपकी english speaking फ्लुएंट लगेगी ऊंचे दर्जे की।
अब आपके लिए एक छोटा सा होमवर्क है, लगाना। यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस है और मजे की बात यही, सारे सेंटेंसेस ऑलरेडी english में है, इनकी ट्रांसलेशन नहीं करनी है, बस आपको इसमें फॉर EXAMPLE और क्या लगाना है,
हटाना है समझदार को इशारा काफी। <laughs> नहीं नहीं पैसे नहीं मांग रहा हूं, मेरा मतलब लाइक कर दो प्लीज, ठीक है, लाइक बस यही फीस है आपकी, और कुछ नहीं चाहिए मुझे।
तो यहां पे आपने क्या करना है कि इस फॉर EXAMPLE को हटा के इन सभी में एक जैसे नहीं लगाना है, सब में अलग अलग फॉर EXAMPLE हटा के अलग अलग शब्द लगाने हैं और आंसर वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर मैं आपके आंसर को लाइक करूंगा।
पोस्ट कर देना,
और एक दूसरे की गलतियां भी निकाला करो, अगर आपको दिखे तो फौरन उनके कमेंट में उनका हेल्प किया करो, ज्ञान बांटने से बढ़ता है। चलिए गाइस, तो आज की इस क्लास में इतना ही, मिलता हूं आपसे अगली क्लास में कुछ नए टॉपिक के साथ। हमेशा सोचता रहता हूं, रिसर्च करता हूं आपको कुछ नया पढ़ाने की, आपकी english को इंप्रूव करने की। अब आप मेरे लिए छोटा सा काम कर दो कि इस वीडियो को सबके साथ शेयर करना फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम पर। अगर आप मुझे यूट्यूब पर देख रहे हैं, यूट्यूब चैनल sartaz classes को सब्सक्राइब कर लीजिए, और फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज sartaz classes को फॉलो कर लीजिएगा। और जाते जाते इस वीडियो को एक टुच्चा सा, मुच्चा सा, पुच्चा सा लाइक देकर जाना।